अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Park View City Islamabad. आज की इस वीडियो में आपको park view city में ओवरऑल डेवलपमेंट के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा इन सेक्टर डी। इससे पहले मैंने सेक्टर ए, सेक्टर बी और सेक्टर सी की वीडियोस बनाई थी और सेक्टर इन तीनों सेक्टर्स की जो वीडियोस हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनके लिंक्स आप वहाँ से जाके उन अगर आपकी उन सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट है तो आप वहाँ से उसका फॉलोअप ले सकते हैं कि आज की डेट में यानी मिड ऑफ जुलाई 2023 वो आपकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। अगर हम बात करें सेक्टर डी के हवाले से तो सेक्टर डी को बहुत बड़ा सेक्टर नहीं है, सेक्टर डी एक छोटा सा सेक्टर है, तकरीबन इसमें 60 प्लॉट टोटल हैं और तमाम के तमाम प्लॉट्स हैं वो दो कनाल के प्लॉट्स हैं। अब सेक्टर डी की अच्छी बात यह है कि सेक्टर डी जो है वो बहुत ही एलिवेटेड एरिया पे यानी बहुत ही एक पहाड़ी के ऊपर है और पहाड़ी को काट के थोड़ा लेवल किया गया है जहाँ पे इन दो प्लॉट्स की कटिंग्स को मैनेज किया गया है। सेक्टर डी और सेक्टर ई कह लेंगे park view city Islamabad के सबसे एलिवेटेड पॉइंट हैं जो आज की डेट में एग्जिस्ट करते हैं। कल को कोई नया ब्लॉक आ जाता है जो इससे भी ऊंचा होता है या इससे ज़्यादा हाइट पे होता है, वो एक अलग बात है, लेकिन आज की डेट में इन दोनों सेक्टर से ज़्यादा एलिवेटेड सेक्टर कोई मौजूद नहीं है। सेक्टर एफ थोड़ा सा पार्शली ई के बराबर है, बट डी और ई को देखा जाए स्पेसिफिकली तो आपको यहाँ से जो व्यू मिलता है, अब जिन ये जो आपको सिंगल घर नजर आ रहा है ये सेक्टर ई में टेरेसेस के प्लॉट हैं। अब इससे पीछे अगर देखें तो जो रोड्स गुजर रही हैं वो 60 फीट नीचे हैं, यानी वो जहाँ पे डी ब्लॉक वाला घर है वो ई ब्लॉक वाले घर से 60 फीट नीचे है। ये रोड की इतनी कह लेंगे डेप्थ है, इससे नीचे है, पहाड़ी के ऊपर है, तो डेफिनेटली यहाँ से डेप्थ बनती है। और बैकग्राउंड में आप एच ब्लॉक कंपेयर कर लें तो तकरीबन आपको 150 फुट नीचे है, यानी पहाड़ी से ये जो ई ब्लॉक वाला सेक्टर है या डी ब्लॉक है वहाँ से तकरीबन आपका कह लें कि 100 फुट नीचे है। अब पीछे सेक्टर एच को देख लें और पीछे जहाँ पे कमर्शियल मरकज़ बन रहा है उस डाउनटाउन को देख लें और डी ब्लॉक के प्लॉट को देख लें तो आपको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो जाएगा ये प्लॉट इतना वर्थ क्यों करते हैं। इनकी सबसे बड़ी रीज़न है वो है लैंडस्केप। अगर आप घर बनाने के ख्वाहिशमंद हैं और इस्लामाबाद में घर बनाने के ख्वाहिशमंद हैं, इस्लामाबाद चूँकि एक पहाड़ी इलाका है और पहाड़ी इलाके में अगर आप देखें तो जो भी प्रॉपर्टीज़ नियर टू माउंटेन्स हैं या नियर पहाड़ों से नज़दीक हैं वो बहुत एक्सपेंसिव हैं। जैसे ई सेवन में जाते हैं आप या एफ सिक्स में जाते हैं, एफ सेवन में जाते हैं या ई सिक्स में जाते हैं, वहाँ पर आपको एवरेज जो कनाल का घर है वो मिलता है तकरीबन नब्बे से पचानवे करोड़ का। एफ सिक्स वगैरह में आ जाए पचास पैंतालीस करोड़, साठ करोड़, पैंसठ करोड़, सत्तर करोड़, ये नॉर्मल रेट है। वहाँ पर कनाल के छः सौ छियासठ गज़ वाले जो घर हैं, यानी जो साठ बाई सौ वाला प्लॉट होता था पुराने साइज़ के मरले के हिसाब से, उस तरह के प्लॉट। यहाँ पे जो आपको रेट्स मिलते हैं ये उन सेक्टर के कंपैरिजन में तकरीबन वन टेंथ मिलते हैं, यानी वहाँ पे अगर दस करोड़ है तो यहाँ पे एक करोड़ है, यहाँ पे अगर दस करोड़ है तो वहाँ पे एक अरब है, इस तरह रेट मिलते हैं। अब ये जो आपको मैंने बात सारा वीडियो के स्टार्ट में बताने का मकसद ये था ताकि आपको अंडरस्टैंड हो सके कि कितनी प्राइम प्रॉपर्टी है park view city Islamabad में जो सिर्फ लिमिटेड लोगों के पास हैं और गिनती के टोटल साठ लोग हैं, यानी कि साठ लोगों के पास यहाँ पे दो कनाल के प्लॉट्स हैं जो इस पे घर बना सकते हैं। रिमेनिंग लोगों के पास यहाँ पे दूसरे सेक्टर्स में प्लॉट हैं, यहाँ पे किसी और सेक्टर में इतनी एलिवेशन अच्छी नहीं है। अब देखा जाए इन सेक्टर की एलिवेशन का मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये एलिवेशन आपको कभी शाम के टाइम आप बैठे हैं यहाँ पे और शाम के टाइम आप 360 डिग्री में देखें तो आपको पहाड़ जो है बिल्कुल साथ नज़र आते हैं। और प्लस रात जब होती है पीछे डाउनटाउन में जब लाइट्स वगैरह चलती हैं, वहाँ पर लेक बन रही है, जब लेक बनेगी डांसिंग फाउंटेन होगी और यहाँ से आपको घर से बैठ के वो सारा व्यू मिलेगा जो उन प्लॉट्स की जो कमर्शियल डाउनटाउन में है, उनके जो लास्ट फ्लोर पे बैठे होंगे ना, यानी जो अपार्टमेंट होगा आखिरी फ्लोर पे जहाँ से डाउनटाउन का व्यू मिल रहा होगा, उन लोगों से तकरीबन आपके घर की हाइट तकरीबन तीन साढ़े तीन सौ फीट ऊपर होगी, जो आपको वीडियो से अंदाज़ा भी हो रहा है। अब ये डाउनटाउन जो है ये क्यों इंपॉर्टेंट है कि डाउनटाउन जो है ना, park view city ने कॉन्सेप्ट लॉन्च किया था दुबई बेस पे। यहाँ पे जिस तरह दुबई की तर्ज पे यहाँ पे एक डाउनटाउन बनाया जा रहा है जो सेंटर पॉइंट होगा कमर्शियल एक्टिविटीज़ के लिए। यहाँ पे इस टाइम आठ मरले का प्लॉट जो तकरीबन आपको आठ नौ करोड़ दस करोड़ की वैल्यू में जाता है, कनाल का प्लॉट बीस बाईस करोड़ की वैल्यू में जाता है। वो इसलिए वैल्यू इतनी लेता है क्योंकि इस तरह का कॉन्सेप्ट पहले पाकिस्तान में एग्जिस्ट नहीं करता था, स्पेसिफिकली इन इस्लामाबाद। इस्लामाबाद अगर सेंटर से देखें तो सबसे पहले अगर की लोकेशन की बात करें या की पॉइंट की बात करें तो वो बनता है ज़ीरो पॉइंट से इस्लामाबाद से आप पंद्रह मिनट के रेडियस के अंदर हैं। यानी park view city Islamabad में अगर रहते हैं आप तो आप पंद्रह मिनट के रेडियस के अंदर हैं। यहाँ से आप पंद्रह मिनट के अंदर zero point Islamabad easily commute कर सकते हैं। अब पंद्रह मिनट के रेडियस के अंदर आपका डी ट्वेल्व भी है और पंद्रह मिनट के रेडियस के अंदर आपका ई जी थर्टीन भी है। अब जी थर्टीन में जो चार मरले का प्लॉट है तकरीबन वो इस टाइम ढाई करोड़ पौने तीन करोड़ का है। Same goes for D twelve. यहाँ पे आपका जो पाँच मरले का प्लॉट है वो तकरीबन आपका एक करोड़ पे का पोजेशनेबल प्लॉट आपको अच्छी शानदार लोकेशन पे जहाँ पे सराउंडिंग में सारे घर बने हैं वहाँ मिल जाता है। अब ये जो इतने रेट्स का गैप है वो इसलिए कि park view city Islamabad दो हज़ार अठारह में लॉन्च हुआ है और जी थर्टीन डी ट्वेल्व ये जो है वो मिड नाइन्टीज़ मिड एटीज़ के लॉन्च सेक्टर्स हैं। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर रेट बन गया, हालांकि वहाँ से आपको इस तरह से एलिवेशन देखने को नहीं मिलती। एलिवेशन मैटर इसलिए करती है कि स्पेसिफिकली इस्लामाबाद में कोई भी आपको लोकल बंदा नहीं मिलता, बहुत कम आपको लोकल लोग मिलेंगे जो इस्लामाबाद में पैदा हुए, उनके जद्दी पुश्ती यहीं पर ख़ानदान था सारा, ऐसा नहीं है। इस्लामाबाद के अंदर जितने लोग हैं सारे वो कम्यूट करके आए हैं या तो पंजाब से या तो के पी के से, आइदर फ्रॉम पेशावर और आइदर फ्रॉम लाहौर और फैसलाबाद और एनी अदर सिटीज़ लाइक दैट, या फिर कराची वगैरह से जो सिंध का रीजन है, बलोचिस्तान से भी लोग हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे जितने लोग आते हैं वो जाहिर सी बात है इस्लामाबाद चूँकि कैपिटल है पाकिस्तान का और इस्लामाबाद को एक फ्लैगशिप सिटी के तौर पे कंसिडर किया जाता है क्योंकि इस्लामाबाद एक वाहिद शहर है पाकिस्तान का जो प्लान्ड है। इसमें पाकिस्तान में कोई और शहर नहीं मिलता जो आपको जिसकी प्लानिंग हुई हो और प्लानिंग के तहत ही उसको डिज़ाइन किया और प्लानिंग के तहत ही उसको एग्जीक्यूट किया हो, ऐसा कोई शहर नहीं है। तो park view city Islamabad जो है इस्लामाबाद के अंदर भी एक पॉइंट ले जाता है कि इस्लामाबाद के अंदर जब आप आकर रहते हैं तो इस्लामाबाद में तो आपका गुलबर्ग भी आता है, डी एच ए टू भी आता है, डी एच ए फाइव भी आता है, बहरिया भी आता है, इनक्लेव भी आता है, मतलब मुख्तलिफ जगह आती हैं। जी थर्टीन डी ट्वेल्व सारे इस्लामाबाद में आते हैं। लेकिन इस्लामाबाद की जो मेन की पॉइंट है, फोकस पॉइंट है, वो है इस्लामाबाद की एलिवेशन। इस्लामाबाद में जो पहाड़ों का मंजर है, यानी कि आपको इस्लामाबाद के अलावा किसी फ्लैगशिप सिटी में एक तो पाकिस्तान का पहला प्लान्ड शहर, दूसरा कि प्लान्ड शहर के अंदर सबसे ज़्यादा अच्छी एलिवेशन के साथ, सबसे अच्छी लोकेशन के साथ आपको जहाँ पे घर बनाने का मौका मिले वो एरिया। तो ये इसलिए park view city को एडवांटेज इस सेंस में हासिल है कि park view city के पास यहाँ पे जो लैंड है उसकी एलिवेशन आम सोसाइटियों से पाँच साढ़े चार पाँच हज़ार पैंतालीस सौ फुट के एलिवेशन पे है। जिस तरह आप जैसे मरी जाते हैं तो मरी की एलिवेशन पंजाब से कंपैरिजन करें, यानी कि अगर नॉर्मल ग्राउंड सी लेवल से देखें तो तकरीबन मरी की एलिवेशन सात हज़ार तीन सौ स्क्वायर फीट है।
पंजाब की एलिवेशन, तो ये तकरीबन आपको पाँच हज़ार फुट से है सतह समंदर से, तो आपको उस तरह से एलिवेशन बहुत अच्छी मिलती है। कंपैरिजन टू इस्लामाबाद की मार्केट के, वहाँ पर अगर एलिवेशन है तो लेट्स से चार हज़ार स्क्वायर फीट सतह समंदर से, तो ये पचपन सौ है, तो पंद्रह सौ स्क्वायर फीट उस जगह से भी ऊंची है। तो ये वजह है कि park view city Islamabad में अगर आप घर बनाते हैं तो आपको 360 डिग्री में बहुत अच्छा व्यू मिलता है। ये इसकी वाहिद रीज़न है यहाँ पे घर बनाने की, और कोई रीज़न नहीं है। अगर आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो park view city मेरा नहीं ख्याल कि बहुत कोई flagship project investment point of view से। उसकी रीज़न है कि park view city ने जो लॉन्च किया था प्लॉट शुरू में I think पैंतालीस लाख रुपये का था प्लॉट पाँच मरले का, आज वही मार्केट में प्लॉट चार साढ़े चार पाँच लाख प्रॉफिट अवेलेबल है। रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से park view city ना इंतजामिया इतनी सीरियस है, ना रीसेल की मार्केट में कोई बंदा सीरियस है। तो अगर आप कंसिडर कर रहे हैं इसको इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से तो मेरे ख्याल है कंसिडर ना भी करें तो फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पे अगर आप कंसिडर कर रहे हैं सिर्फ रहने के पॉइंट ऑफ व्यू से तो it does make sense, क्योंकि आपको यहाँ पे जो प्रॉपर्टी मिलती है वो वाकई वर्थ करती है कि आप वहाँ पे घर बनाएं। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं यहाँ पे पैसे लगाऊंगा, पैंतालीस पचास लाख का प्लॉट लूँगा या अस्सी नब्बे लाख का प्लॉट लूँगा, करोड़ रुपये का प्लॉट लूँगा और कल को जो प्लॉट है मेरा दस करोड़ का हो जाएगा, तो ऐसा बहुत मुश्किल है। एटलीस्ट ऐसा काम करने के लिए आपको मिनिमम जो टाइम चाहिए वो टाइम भी फिर पंद्रह बीस साल का चाहिए, कम टाइम में काम बिल्कुल नहीं हो सकता। अब दूसरे पॉइंट को अगर डिस्कस करें कि इन्वेस्टर्स के लिए कहाँ पे बेनिफिट होते हैं, इन्वेस्टर्स के लिए कितना रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के चांसेस होते हैं, मैं उसका ज़रा आपको थ्योरी एक्सप्लेन कर देता हूँ और उसी थ्योरी पे आप इस्लामाबाद पिंडी देख लें या पाकिस्तान का कोई भी शहर देख लें, उसी थ्योरी पे अमल हो रहा होता है। अब हमेशा इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि जहाँ पे आपको किसी पब्लिक रोड पे आपको प्रॉपर्टी आपकी हो, वहाँ पे आपकी लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से उतनी ज़्यादा फिजिबल नहीं रहता, यानी कि आपको हमेशा ट्रैफिक, बेहंगम ट्रैफिक होती है, शोर होता है, आप कह लें कि हमेशा आपको वहाँ पे एक नेगेटिव चीज़ फेस करनी पड़ती है। लेकिन वहाँ पे क्या होता है कि वो प्रॉपर्टी हमेशा रेट्स ज़्यादा, जैसे फॉर एग्जांपल एक जगह से, जैसे ब्लू एरिया इस्लामाबाद है, अब ब्लू एरिया इस्लामाबाद में जो प्लॉट है वो पाकिस्तान के सबसे महंगे प्लॉट क्यों हैं? वो इसलिए पाकिस्तान के सबसे महंगे प्लॉट हैं कि ब्लू एरिया इस्लामाबाद से दिन की तकरीबन दो से ढाई लाख गाड़ी गुजरती है और दो से ढाई लाख गाड़ी से मतलब मुराद ये है कि अगर एक गाड़ी में चार लोग भी बैठे हों तो आपको पर डे दस लाख लोग वहाँ से गुजरते हैं, तो फुटफॉल वहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए ब्लू एरिया पाकिस्तान जो है वो सबसे महंगी प्रॉपर्टी कंसिडर होता है। आप कराची में चले जाएँ, आप तारिक रोड पर चले जाएँ, आप जिन्ना एवन्यू पर चले जाएँ, फैसल एवन्यू पर चले जाएँ, जहाँ पर आपको कम्यूट बहुत ज़्यादा मिलती है गाड़ियों की, वहाँ पर हमेशा आपकी जो प्रोडक्ट होती है वो इन्वेस्टमेंट पॉइंट से बहुत फिजिबल रहती है। आप इस्लामाबाद हाईवे की बात कर लें, इस्लामाबाद हाईवे के अंदर जो गुलबर्ग ग्रीन्स में फार्म हाउस लॉन्च हुआ था सवा दो करोड़ रुपये का, दस कनाल का, आज वही फार्म हाउस तकरीबन बीस करोड़ का है। हालांकि गुलबर्ग ग्रीन्स की आधी ज़्यादा लैंड आज भी लिटिगेटेड है। क्यों इतना महंगा हुआ है? उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद हाईवे के ऊपर डेली की तकरीबन दो ढाई लाख गाड़ी गुजरती है और वो उस प्रोजेक्ट को एक्सेस कर सकती है, उस प्रोजेक्ट तक जा सकती है। अब park view city में ऐसा कोई पब्लिक रोड आपको नहीं लगता। Park view city Islamabad में अगर आपने जाना है तो आपके पास जो रूट बनता है जीरो पॉइंट से पंद्रह मिनट के फासले पे आप डेफिनेटली बैठे हैं। पंद्रह मिनट से मुराद है कि अगर आपके बच्चे इस्लामाबाद में पढ़ते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं, स्कूल में जाते हैं, किसी हॉस्पिटल जाना है आपको, किसी भी जगह कम्यूट करना है, तो पंद्रह मिनट में आप कम्यूट कर सकते हैं। लेकिन जब यहाँ पे आपने स्पेसिफिकली सिर्फ आप नहीं आना है, यानी कि जहाँ पे ये चक शहज़ाद park रोड, park रोड से आगे मलोट रोड, मलोट रोड से पहुँचते पहुँचते यहाँ तक आते हैं, तो यहाँ पे अगर आपका घर है तो सिर्फ आप नहीं आना है, यहाँ पे विजिटर्स आएंगे या रैंडम लोग आएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो रीसेल की मार्केट डिपेंडेंट करती है, डिपेंड होती है कि मार्केट की डिमांड सप्लाई की, यानी कि मार्केट की डिमांड सप्लाई कितनी है। D H A two, D H A five हो गया। अब डी एच ए मैं टू और फाइव की एग्जांपल यहाँ पर अगर कोट करूँ, डी एच ए टू में इस वक्त जो साल पहले यहाँ से रेट था, तकरीबन रेट था तीन करोड़ रुपए का, जी ब्लॉक में तीन, सवा तीन करोड़ का जी ब्लॉक में रेट था। एक साल बाद एग्जैक्ट तकरीबन नौ से दस माह बाद वही रेट आपको साढ़े पाँच का मिलता है। तकरीबन आपका हंड्रेड परसेंट के अप्रॉक्सीमेट या एटी परसेंट के आसपास रेट में इजाफा हुआ है। वो इसलिए हुआ कि डीएचए के पास पहले इंटरचेंज नहीं थी, अब डीएचए के पास इंटरचेंज है तो इस्लामाबाद हाईवे से अगर आप डीएचए से आना चाहें ज़ीरो पॉइंट तक पंद्रह बीस मिनट में आते हैं। और दूसरी बात डिस्टेंस ज़्यादा है लेकिन वहाँ से लोगों का कम्यूट बहुत है। अब जब कम्यूट होता है तो लोग ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर घर बने देखते हैं, ब्रांडिंग देखते हैं, विजिट करते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है फुटफॉल ज़्यादा, फुटफॉल ज़्यादा, डिमांड ज़्यादा, डिमांड ज़्यादा, रेट ज़्यादा, सप्लाई कम होती है, डिमांड ज़्यादा होती है तो रेट ऊपर चले जाते हैं। ये सिंपल फिनोमेना है। अब इसमें park view city में इन्वेस्टर्स जो यहाँ पे इतने सक्सेसफुल नहीं रहे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जिन लोगों ने यहाँ पे चीज़ खरीदी है ना उनका रीसेल में आपको बायर बहुत कम मिलता है और मिलता भी है तो ऐसा बायर आपको होता है जिसने सिर्फ घर बनाना होता है। तो इसलिए मैं वीडियो में मेरी एक आदत है कि मैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रह के एक चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप park view city में कंसिडर करना चाहते हैं इस्लामाबाद में घर बनाने पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको क्या डी एच ए, क्या बहरिया, क्या गुलबर्ग, क्या सी डी ए सेक्टर्स कोई कंपेरिजन में आते ही नहीं है, क्योंकि park view city Islamabad Islamabad जिस चीज़ के लिए फेमस है that is greenery, that is landscape, that is planned city and planned diversion of everything. अब यहाँ पे देखते हैं आके तो park view city में आपको हर एक चीज़ प्लान मिलती है और आपको लैंडस्केप, ग्रीनरी, आपका जो आउटलुक है 360 डिग्री जो एलिवेशन है, यानी 360 डिग्री आप देखें तो आपको 360 डिग्री एलिवेशन में एक बहुत बड़ा फ़र्क नज़र आता है। अब इस वीडियो का मकसद बेसिकली डी ब्लॉक और साथ में डाउनटाउन के साथ पार्ट शामिल किया है। अब दोनों पार्ट आपको दिखाने का मकसद है कि डाउनटाउन जो आज तकरीबन ढाई साल पहले या तीन साल पहले लॉन्च हुआ था, डेवलप पोजेशनेबल, अभी भी आधे से ज़्यादा डाउनटाउन तकरीबन नाइन्टी परसेंट डाउनटाउन खाली पड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जिन लोगों के पास हैं वो इन्वेस्टर्स अपने को कहते थे हमारे पास बीस करोड़ का प्लॉट है या पच्चीस करोड़ का प्लॉट है, end of the day plot बेचने मार्केट में जाते हैं तो आपको प्लॉट बिकता नहीं आसानी से, आपके रेजिडेंशियल यूनिट्स जो हैं आसानी से नहीं बिकते। अगर आपने घर बनाना हो तो डेफिनेटली आपके वो जो है आपके पास पैसे हैं, आप घर बनाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप उसे फ़ौरन कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। अब इस एंगल से देखें, डाउनटाउन से आपको पीछे 360 डिग्री का व्यू देख लें और आपको सामने डी ब्लॉक वाले वो घर नजर आ रहे होंगे दो दो कनाल के। राइट साइड पे एच ब्लॉक में छोटे पाँच पाँच मरला वाले घर हैं और डी ब्लॉक के बिल्कुल पीछे जो सिंगल घर आपको नजर आ रहा है जहाँ पे park view city का बोर्ड लगा हुआ है, उससे पीछे ई ब्लॉक है। अब ये चीज़ें हैं, ये एलिवेशन है जो मैं एक्सप्रेस करना चाह रहा हूँ कि अगर आपके पास सोसाइटी अच्छी एक पॉइंट है जहाँ से लैंडस्केप मिलता है तो उसको यूटिलाइज़ करें। आपके पास यहाँ पे दो घर हैं, तीन घर हैं, चार, तीन प्लॉट हैं, चार प्लॉट हैं, जितने भी हैं उनको कंबाइन करके एक बड़ा घर बना लें। यानी इस्लामाबाद में जहाँ पे लोग विश कर सकते हैं ना फ्यूचर में जाके, यार काश मेरा यहाँ पे घर हो। हाँ, एक और बात कि park view city अगर अभी इन्वेस्टर के लिए फेवरेट नहीं है, ये नहीं है इसका मतलब कि ताहयात इसने फेवरेट नहीं रहना। अभी देखें इस्लामाबाद में 2018 से लेकर 2023 के दौरान बहुत सारी सोसाइटीज़ नई लॉन्च हुई हैं, जिसमें सबसे बड़ा ब्रांड जो था वो कैपिटल स्मार्ट सिटी था, फिर उसके बाद ब्लू वर्ल्ड सिटी एक ब्रांड आया, उसके बाद डिफरेंट सोसाइटीज़ आई। तो park view city अपनी स्पेस नहीं बना सका, क्योंकि स्पेस बनाने के लिए आपको मार्केट की रीसेल चाहिए और रीसेल में park view city इतनी अपनी स्पेस नहीं क्रिएट कर सका। अब कैपिटल स्मार्ट ने जिस बंदे ने आठ मरला कमर्शियल लिया और उसका चार सौ फुट रोड बैलेटेड है, उसका प्रॉफिट है तकरीबन ढाई करोड़। park view city में कोई एक प्लॉट दिखा दें जिसका फॉर एग्जांपल तीन सौ गुना प्रॉफिट हुआ हो, करोड़ का प्लॉट ढाई करोड़ प्रॉफिट, तकरीबन आपको ढाई सौ गुना प्रॉफिट हुआ साल के अंदर। यहाँ पे एक प्लॉट क्या, यहाँ पे पूरी सोसाइटी में ऐसा कोई प्लॉट नहीं होना, ब्लू वर्ल्ड में भी नहीं होना। अब जो चीज़ें होती हैं वो मैंने जो पहला पॉइंट रिलेट किया था आपको कि अगर आपने इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है तो हमेशा देखें जहाँ पे पब्लिक रोड जा रहा है। पब्लिक रोड हो जाए वो आपकी कोई भी एग्जाम्पल ले लें, आप कश्मीर हाईवे ले लें, आप ब्लू रिज जिन्ना एवेन्यू ले लें, आप इस्लामाबाद हाईवे ले लें, आप जीटी रोड ले लें, कोई भी जहाँ पे मोटरवे ले लें, जो पब्लिक रूट है जहाँ से पब्लिक का गुजरना मजबूरी है, पब्लिक का वहाँ से गुजरे बगैर नहीं गुजारा हो सकता, उस रोड पे आपकी इन्वेस्टमेंट कभी नुकसान नहीं दे सकती। ये एक पढ़ा लिखा फार्मूला है, ये कुलिया आप आजमा लें, कभी आपको पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नज़र नहीं आएगी। बिल्कुल बकवास गलियाँ, पंद्रह पंद्रह फुट की गलियों के साथ भी जीटी रोड पे जो सोसाइटियाँ हैं वहाँ पे रेट जाके बीस बीस पच्चीस लाख मरला है। क्यों रेट है? क्योंकि वहाँ पे कम्यूट बहुत ज़्यादा है, लोगों का गुजर बसर बहुत है वहाँ से। सेम गोज फॉर दिस, अगर लिविंग पॉइंट से देख रहे हैं तो ट्राई करें कि ऐसी जगह ढूंढें जो park view city के बेहतर ना भी हो तो इससे एटलीस्ट कम भी ना हो। इस तरह की आपको इस्लामाबाद में सोसाइटी नहीं मिलती। park view इस लिहाज से अपनी मिसाल आप है। ये एग्जाम्पल आप कोट कर सकते हैं किसी को भी, और ये सारी एग्जाम्पल आपके लिए समझने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए काफ़ी है कि park view city की अपनी स्टैंडिंग क्या बनती है। So this was it from today. अगर आपको park view city Islamabad में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए या दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।